मुगल बादशाह अकबर के 9 रत्नों में से बीरबल जैसे बुद्धिमान तथा तानसेन जैसे महान गायक जिनकी जन्मस्थली रेवाखंड ही रही है। रीवा शहर का यह किला बघेल वंश के शासकों की राजधानी के साथ साथ विंध्य प्रदेश की राजधानी भी रहा है। रीवा जिला कौशाम्बी, प्रयागराज और बनारस जैसे प्रसिद्ध धार्मिक स्थानों में से जुड़ा हुआ है। यहाँ की मुख्य भाषा बघेली है। रीवा विश्व जगत में सफ़ेद शेरों की धरती के रूप में भी अपनी एक अलग ही छवि रखता है। यहीं के जंगलों में सफ़ेद शेरों को भी पाया गया था। क्या आपको पता है, विश्व का सबसे पहला सफ़ेद शेर जिसका नाम मोहन था, यहीं रीवा जिले के जंगलों में पाया गया था, जिसके बाद पूरे विश्व में इसकी प्रजाति का जन्म हुआ। रीवा रियासत की स्थापना लगभग 1400 ईस्वी में बघेल वंश के राजपूतों द्वारा की गई थी। किंवदंतियों के अनुसार यहाँ के एक राजा जिनके शरीर में गुप्तांग का आकार अप्राकृतिक रूप से बहुत ही आश्चर्यजनक था, क्योंकि उनके लिंग का आकार इतना बड़ा था कि वो अपने लिंग को कमर से बांध देते थे। इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो इतिहास ही जानता है, परंतु ये बात कई लोग बताते हैं। प्रमुख रूप से अब यह किला महामृत्युंजय भगवान के नाम से जाना जाता है तथा यहाँ पर महामृत्युंजय भगवान का जो शिवलिंग है वह एक बड़े रुद्राक्ष की तरह स्थापित है। ऐसा रुद्राक्ष शिवलिंग शायद ही कहीं देखने को मिले। वर्तमान में यहाँ के राजा महाराज पुष्पराज सिंह हैं, जिनकी बेटी मोहिना सिंह, जिन्होंने ये रिश्ता क्या कहलाता है में मुख्य रोल की भूमिका भी अदा की है। इस किले के बारे में और भी बहुत सी ऐसी बातें हैं जो बड़ी ही आश्चर्यजनक हैं। सामने जो यह मंदिर आप देख रहे हैं यह भगवान जगन्नाथ जी का है। जगन्नाथ धाम यात्रा में जो जगन्नाथ जी की यात्रा होती है, उसी यात्रा में जो जगन्नाथ भगवान की मूर्ति होती है उसी मूर्ति को यहाँ पर ला करके स्थापित किया गया है। जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी, यह श्लोक मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि रीवा जिला ही हमारी जन्मस्थली भी है। एशिया का सबसे बड़ा सोलर प्लांट भी यहाँ पर स्थापित हो चुका है। यह भी एक गर्व की ही बात है। रीवा रियासत की बात हो और रानी तालाब का नाम ना आए तो अधूरा ही माना जाएगा। रीवा राज्य में रानी तालाब का भी अपना एक बहुत बड़ा स्थान है। यहाँ पर माँ काली की दिव्य प्रतिमा स्थापित है। मुख्य रूप से रानी तालाब तालाब के लिए भी प्रसिद्ध है और यहाँ पर माँ भगवती की उपासना का यह प्रमुख केंद्र भी है।
सामने जो आप यह भव्य मंदिर देख रहे हैं, यह माँ महाकाली का ही मंदिर है। इस मंदिर के चारों तरफ नवदुर्गाओं में स्थित नवदुर्गा स्वरूप में माँ भगवती की प्रत्येक मूर्तियों की स्थापना की गई है। रीवा किले से रानी तालाब की दूरी लगभग 2 से 3 किलोमीटर की है और प्राचीन काल में रीवा किले से रानी तालाब तक आने के लिए एक सुरंग भी थी, जो कि रीवा किले से सीधी होती हुई इस रानी तालाब में स्थित एक तालाब के मध्य में जो भगवान शिव का मंदिर है वहां पर आकर के मिलती है। प्रकृति के सौंदर्य के मध्य स्थित यह रानी तालाब का मंदिर बहुत ही प्रसिद्ध है। यहाँ पर बहुत सारे लोग अपनी मन की शांति को पाने के लिए यहाँ पर घूमने फिरने के लिए चले आते हैं। यह तालाब रानी के नाम से इसलिए प्रसिद्ध है क्योंकि यहाँ राजघराने की रानी साहिबा माँ भगवती काली की उपासना करने के लिए अक्सर यहाँ पर आया करती थीं, इसलिए इस तालाब का नाम रानी तालाब पड़ गया। सामने जो यह आप विहंगम दृश्य देख पा रहे हैं, यह रानी तालाब के मध्य में स्थित भगवान शिव का एक प्राचीन मंदिर भी है। वैसे तो यहाँ पर अब जाना मुश्किल है क्योंकि मंदिर लगभग टूट चुका है और वहाँ पर जाने पर असुविधा भी हो सकती है। हालांकि आप इस तालाब में बोटिंग करके यहाँ के प्राचीन और विहंगम दृश्य को बड़े ही आनंद के साथ देख सकते हैं। रीवा जिले का इतिहास और रानी तालाब का यह मनमोहक दृश्य आपको कैसा लगा, हमें ज़रूर बताएं। इस प्रकार के ऐतिहासिक किलों के दृश्यों को देखना बड़ा ही रोमांचक होता है, इसलिए मैं इस तरह की जगहों को देखने में बड़ा ही उत्सुक रहता हूँ। जहाँ भी मुझे इन किलों को देखने का अवसर प्राप्त होता है तो मैं कभी नहीं छोड़ता। आशा है यह वीडियो आपको भी अच्छा लगा होगा। यदि हाँ तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। जय माता रानी की।